दोस्तों, dhanteras पर भूल कर भी ऐसी झाड़ू अपने घर पर कभी न लाएं, कहीं हो जाए पूरा घर खाली। मामूली सी झाड़ू समझकर एक गलती कभी न करें। दोस्तों, dhanteras आने वाला है। इसी dhanteras पर अगर आप उल्टी सीधी झाड़ू अपने घर ले आते हैं तो इसका नकारात्मक असर आपके घर को बर्बाद कर देगा। साथ ही इससे मिलने वाला फल व्यर्थ हो जाएगा। दोस्तों, झाड़ू झाड़ू लक्ष्मी का रूप मानी जाती है, परंतु क्या आप जानते हैं झाड़ू को यूं ही नहीं खरीदा जाता। इसके पीछे कई कारण है। झाड़ू खरीदने का भी एक मुहूर्त होता है और झाड़ू को घर से बाहर करने का भी एक मुहूर्त होता है। झाड़ू हमारे घर की दरिद्रता को बाहर करती है और धन की देवी माता लक्ष्मी के आने के आगमन होते हैं। तो ऐसे में जानते हैं कि झाड़ू को किस अवस्था में नहीं खरीदना चाहिए और किन किन रूपों में नहीं लेना चाहिए। तो चलिए जानते हैं। दोस्तों, सबसे पहली बात, dhanteras पर खरीदी गई झाड़ू की जब तक पूजा नहीं हो जाती तब तक आपके अलावा कोई और झाड़ू को ना देख पाए, अर्थात deepawali तक। नहीं तो इसका सकारात्मक असर नकारात्मक ऊर्जा में बदल जाएगा और आपके घर को बर्बाद कर देगा और आपको मिलने वाला धन कहीं और चला जाएगा। दोस्तों, अब बात करते हैं कि dhanteras पर और बाकी दिनों में कौन सी झाड़ू घर में नहीं लानी चाहिए। वैसे तो मार्केट में कई तरह की झाड़ू मिल जाती है, लेकिन सीखों वाली झाड़ू और फूल वाली झाड़ू का बहुत महत्व है। प्लास्टिक की झाड़ू dhanteras पर कभी नहीं खरीदनी चाहिए। झाड़ू को हमेशा ज्यादा घनी होनी चाहिए, हल्की झाड़ू कभी नहीं खरीदनी चाहिए। झाड़ू जितनी घनी होगी उसका सकारात्मक असर अपना काम उतनी ही तेज करेगा। अगर आप सीखों वाली झाड़ू खरीदते हैं तो उसकी सीखें टूटी हुई ना हो, ऐसी झाड़ू खंडित हो जाती है। अगर आपके घर में पुराना झाड़ू पड़ा है तो उसको तुरंत बाहर करें और नई झाड़ू का प्रवेश करें। अगर आप घर के लिए झाड़ू की खरीदारी करना चाहते हैं तो इसके लिए मंगलवार, शनिवार या अमावस्या का दिन सबसे अच्छा माना जाता है। शनिवार या अमावस्या के दिन नई झाड़ू का इस्तेमाल करने से घर पूरी तरह से दोष मुक्त हो जाता है और सुख समृद्धि बढ़ती है। वहीं अगर पुरानी झाड़ू को बाहर करना हो तो रविवार के दिन बाहर कर सकते हैं, लेकिन याद रहे इधर उधर ना फेंकें। तो दोस्तों धन्यवाद।